दोस्तों, मैं सुनील, आज हम बात कर रहे हैं भारत एवं पाकिस्तान के मध्य एक रेखा जिसके कारण एक देश के दो टुकड़े हो गए, उसे हम रेडक्लिफी रेखा कहते हैं। हम सभी जानते हैं कि यह रेखा काफी विवादित रही है। इस लाइन के कुछ अनछुए पहलू जिसके बारे में पहले शायद आपने नहीं सुना होगा, हम बात कर रहे हैं नाटक ड्राइंग द लाइन के लेखक हॉवर्ड ब्रेंटन ने कुछ पहलू बताए, आइए जानते हैं क्या कहते हैं हॉवर्ड ब्रेंटन। साल उन्नीस सौ सैंतालीस का वो समय जब आनन फानन में ब्रिटेन से बुलाए गए सिरील रेडक्लिफ से कहा गया था कि भारत के दो टुकड़े करने हैं। रेडक्लिफ न कभी भारत आए थे, न यहाँ की संस्कृति की समझ थी, बस भारत को बांटने का जिम्मा उन्हें सौंप दिया गया था। क्या गुजरा होगा रेडक्लिफ के दिलो दिमाग में? इसी की कल्पना पर आधारित नाटक ड्राइंग द लाइन लंदन में चर्चा में है। नाटक के लेखक हॉवर्ड ब्रेंटन कुछ साल पहले भारत आए थे। वहां केरल में उनकी मुलाकात एक युवक से हुई जिसके पास पाकिस्तान में उनके पुश्तैनी घर की चाबियां आज भी हैं। ये किस्सा सुनने के बाद हॉवर्ड के मन में भारत के बंटवारे को लेकर कई सवाल उठे और खासकर उस शख्स को लेकर जिसे विभाजन रेखा खींचने का जिम्मा सौंपा गया था। कहते हैं कि रेडक्लिफ ने वो सब दस्तावेज और नक्शे जला दिए थे जो बंटवारे के गवाह थे और इस बारे में ज्यादा बात नहीं की। इतिहासकारों के मुताबिक भारत और पाकिस्तान में हुई साम्राज्यिक हिंसा के कारण लाखों लोगों की मौत हो गई थी। क्या रेडक्लिफ को इस पूरी घटनाक्रम को लेकर ग्लानि थी? क्या वे खौफजदा या नाराज थे? इन्हीं काल्पनिक सवालों का जवाब ढूंढने की कोशिश इस नाटक में की गई है। ये नाटक भले ही इतिहास की एक त्रासदी को दर्शाता है जिसमें बंटवारे की रेखा अपने साथ गुस्सा, बेबसी, कटुता का सैलाब लेकर आई, लेकिन नाटक में कई मुश्किल परिस्थितियों को भी कभी-कभी तंज और व्यंग्य के पुट में दिखाया गया है। मिसाल के तौर पर नाटक के एक दृश्य पर नजर डालिए। पहला व्यक्ति रेडक्लिफ से, नक्शे पर आपने जो लकीर खींची है वो फिरोजपुर की रेलवे लाइन है। आपने रेलवे लाइन के बीचों बीच सीमा रेखा खींच दी है। एक रेल भारत में हो जाएगी और दूसरी पाकिस्तान में। रेडक्लिफ नक्शे पर खींची रेखा मिटाते हुए तो हम सीमा रेखा को थोड़ा दक्षिण की ओर कर देते हैं। पहला व्यक्ति, लेकिन यहाँ तो हिंदुओं के खेत हैं। रेडक्लिफ तो सीमा रेखा को उत्तर की ओर कर देते हैं। कैसे पाकिस्तान को मिला लाहौर? भारत के वरिष्ठ पत्रकार कुलदीप नैयर विभाजन के समय सियालकोट में रहते थे। वे उन चंद लोगों में से थे जिन्होंने बाद में रेडक्लिफ से लंदन में मुलाकात की थी। बंटवारे की फाइल फोटो। रेडक्लिफ से जुड़े अपने अनुभव बांटते हुए कुलदीप नैयर ने बताया, मैं जानना चाहता था कि कैसे उन्होंने विभाजन की लाइन खींची। उन्होंने कोई बात मुझसे छिपाई नहीं।
बकौल कुलदीप नैयर रेडक्लिफ ने आप बीती सुनाते हुए कहा था, मुझे 10 से 11 दिन मिले थे सीमा रेखा खींचने के लिए। उस वक्त मैंने बस एक बार हवाई जहाज के जरिए दौरा किया। नहीं जिलों के नक्शे थे मेरे पास। मैंने देखा लाहौर में हिंदुओं की संपत्ति ज्यादा है, लेकिन मैंने ये भी पाया कि पाकिस्तान के हिस्से में कोई बड़ा शहर ही नहीं था। मैंने लाहौर को भारत से निकालकर पाकिस्तान को दे दिया। अब इसे सही कहो या कुछ और, लेकिन ये मेरी मजबूरी थी। पाकिस्तान के लोग मुझसे नाराज हैं, लेकिन उन्हें खुश होना चाहिए कि मैंने उन्हें लाहौर दे दिया। बंटवारे के कारण लाखों लोगों की जान गई। क्या रेडक्लिफ को इसे लेकर अफसोस था? कुलदीप नैयर ने बताया कि इस बारे में रेडक्लिफ से कोई सीधी बात नहीं हुई, लेकिन उन्हें बातचीत से ऐसा लगा कि रेडक्लिफ संवेदनशील इंसान थे और उन्हें काफी ग्लानि महसूस हुई। रेडक्लिफ कभी भारत नहीं लौटे।